नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा हाँ, सोना बी एल डब्ल्यू प्रिसिशंस के बारे में। बेसिकली इस कंपनी का नाम जो है हम लोग सोना कॉम से जानते हैं। तो SONA COMS इंडिया की एक पॉपुलर ऑटो इंसुलरीज कंपनी है और इस कंपनी का खासियत पॉइंट यही है कि कंपनी का जो बिजनेस है बहुत स्ट्रॉन्ग है। बहुत स्ट्रॉन्ग मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि कंपनी का मार्केट शेयर को देखा जाए तो कंपनी जो डिफरेंशियल है ऑटोमोबाइल्स के ऊपर, उसके ऊपर 6.3% का मार्केट शेयर इसी के पास है। साथ ही साथ वेवेल जो गियर्स है उसके ऊपर 4.60% मार्केट शेयर इसी के पास है और जो स्टार्ट्स मोटर्स है उसके ऊपर 4.60% मार्केट शेयर इसी के पास है। तो सारी चीज़ों को अगर एक साथ देखा जाए तो कंपनी के ऊपर अच्छा खासा यहाँ पे मार्केट शेयर देखने को मिला। साथ ही साथ कंपनी की जो रेवेन्यूज़ है वो भी अलग-अलग कैटेगरीज के आ, मतलब डाइवर्सिफाइड करके रखे हैं खुद के बिजनेस को, प्रोडक्ट्स का। जैसे डिफरेंशियल के गियर बॉक्स का 33% रेवेन्यू जनरेट हो रहा है और डिफरेंशियल जो असेंबल्स है उसके ऊपर 26%, साथ ही साथ माइक्रो हाइब्रिड जो स्टार्टर है उसके ऊपर 21% और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कन्वेंशनल जो आ, मतलब स्टार्स है, स्टार्स मोटर्स के ऊपर है उसके ऊपर 8%। तो इस तरीके से अलग-अलग कैटेगरीज के ऊपर कंपनी बिजनेस को फैला के रखा। अभी सबसे मुझे बेस्ट पॉइंट लगा कंपनी बैटरी मतलब ईवी सेगमेंट के ऊपर जो बैटरी सेगमेंट है उसके ऊपर 33% कंपनी का आ, मतलब बिजनेस को फैला के रखा है। साथ ही साथ कंपनी पावर सोर्स जो न्यूट्रल्स है उसके ऊपर 37% का बिजनेस है। बाकी माइक्रो हाइब्रिड के ऊपर 21% और आईसी जो डिपेंड है उसके ऊपर 9% के आसपास। तो बिजनेस किस तरीके से फैला के रखा है आप देख सकते हैं। अभी चलो इस कंपनी के ऊपर कुछ गुड अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फर्स्ट जो अपडेट है आप वो अपडेट को देखेंगे तो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट। तो फाइनली कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आ चुके हैं। तो इस बार भी कंपनी बेस्ट तरीके से सेल्स को जनरेट किया और एक्सपेंस को भी कंपनी बहुत शानदार तरीके से यहाँ पे मेंटेनेंस किए और उसी हिसाब से कंपनी का नेट प्रॉफिट 102 करोड़ से 155 करोड़ के आसपास नेट प्रॉफिट देखने को मिला। मतलब कंपनी 1.74 के आस से 2.54 सॉरी 2.64 रुपीज़ के आसपास अर्निंग पर शेयर देखने को मिला, जो आज तक की सबसे हाईएस्ट अर्निंग पर शेयर है। मतलब कंपनी में कभी भी आपको सेल्स और प्रॉफिट में ग्रोथ कम होता देखने को नहीं मिला है। अगर आप यहाँ पे भी देखेंगे तो टिल टू मंथ्स में थोड़ा सा चेंजेस आया, कोई बात नहीं। 3 साल में 27% का एवरेज था, एक साल में 18% बने, मतलब ऐसे कुछ बेकार रिजल्ट हो गया ऐसे बिल्कुल नहीं, कंपनी ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस कर रहा है। टिल टू मंथ में 26% के आसपास कंपनी के यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। तो सारे चीज़ों को अगर एक साथ जुड़ा जाए तो कंपनी बेस्ट तरीके से यहाँ पे परफॉर्मेंस कंपनी ने किया है। और साथ ही साथ कंपनी के जो स्टॉक मतलब स्टॉक प्राइस जो सी के हिसाब से है वो 3 साल में कंपनी 10% के आसपास, एक साल में 17% के आसपास कंपनी के ऊपर यहाँ पे डेटा देखने को मिला। बाकी एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर F S D S public, हर किसी के पास अच्छा खासा आपको इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। तो शानदार तरीके से आप इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है, जो कि इन्वेस्टमेंट कंपनी को आगे जाने के लिए, जर्नी करने के लिए काफ़ी है। बाकी आ, इस कंपनी के ऊपर अगर मैं टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सोना बी एल डब्ल्यू के ऊपर जब मुझे एक पैटर्न्स मिला, पैटर्न्स मतलब कुछ टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स का मिला, यहाँ पे शोल्डर बने, बिग हेड बने, उसके बाद एक शोल्डर बने और फाइनली यहाँ पे देखिए कंपनी एक ही रेंज के ऊपर कुछ टाइम बिताया और फाइनली इसका ब्रेकआउट भी होने का कोशिश करा है और ब्रेकआउट भी हुआ, रिटेस्ट किया, उसके बाद ऊपर जाने का वो कोशिश कर रहा है। अगर ऊपर गए तो कहाँ तक मैं टारगेट लेकर चलूँगा, eight hundred twenty five rupees के आसपास जो मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ। अभी देखिए टारगेट में आपको किसी को बाई सेल करने के लिए नहीं दे रहा हूँ, ये मेरा खुद का ट्रेड है और मेरा खुद का रिक्सी ट्रेड है। मेरा ट्रेड हमेशा प्रॉफिट होता है, ऐसे होता नहीं है, कभी कभी लॉसेस भी झेलना पड़ता है। तो प्लीज़ एक बार आप इस वीडियो को एज एजुकेशन पर्पस में ही स्टडी करना, कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन तो है तो है नहीं। आप इस तरीके से स्ट्रेटजीज को जब भी वॉच करेंगे तो एक बार आप आ, आपके जो सॉफ्टवेयर है उसमें मार्किंग करके रखना, क्या सही में इस तरीके से स्ट्रेटजीज में दम है, आपको ज़रूर पता चलेगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। देखिए वरुण बेवरेजेस के ऊपर सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न्स के ऊपर आपको शेयर करूंगा। अगर मैं चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूं, आप आप ध्यान से देखेंगे कंपनीज के ऊपर जब पैटर्न क्रिएट हुआ था इस तरीके से रेंज और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट किया, अभी एक ही जगह पे कंपनी ट्रेड किया और ऊपर जाने का वो कोशिश कर रहा है। अभी देखिए होता क्या है, जब कोई कंपनी लगातार भागते चले जाते हैं कभी ना कभी वो रुकेगा। और आप ही देख सकते हैं कंपनी कितने दिनों से भाग रहा है, कोविड के लेवल से कंपनी रॉकेट की तरह भाग रहा है। तो कोविड का लेवल कहाँ पे था, सिर्फ सौ रुपीज़ के आसपास, और आज कहाँ पे चल रहा है, करीबन सत्रह सौ रुपीज़ के आसपास। तो सौ रुपीज़ से सत्रह रुपीज़ के आसपास मतलब ऑलरेडी सेवनटीन टाइम्स कंपनी रिटर्न दे चुके हैं। तो कभी ना कभी तो रुकना चाहिए। तो फाइनली मुझे लग रहा है यहाँ पे जो होल्ड कर रहा है वो वही कारण के वजह से, वही सिचुएशन के वजह से। अभी देखिए मैंने जब इस कंपनी के ऊपर यहाँ पे इस हाई लेवल में एक ट्रेड का डिसीजन लिया, एकदम मिनिमम क्वांटिटी के साथ लिया, इसीलिए लिया क्योंकि कंपनी के ऊपर मुझे थोड़ा सा रिस्क नज़र आ रहा है। तो रिस्क कहाँ पे नज़र आया, चलो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात कंपनी के वैल्यूएशन में मुझे रिस्क लगा क्योंकि कंपनी की इंडस्ट्रीज पी रेशियो से डबल पी रेशियो इसके ऊपर देखने को मिला। बाकी देखिए आर ओ सी तो R O E and R O C दोनों ठीक है, इनकम भी अच्छा खासा है और कंपनी के डेप्थ एकदम ना के बराबर है और प्रोमोटर के पास होल्डिंग भी 62% के आसपास है। तो कंपनी के ऊपर जो क्वार्टर रिजल्ट है वो अगर देखेंगे, एक्सपेंस के बारे में बात करूँ, कंपनी के एक्सपेंस 1800 करोड़ से 3700 करोड़ बने, 4000 करोड़ बने, 5200 करोड़ बने। बेस्ट तरीके से एक्सपेंस यहाँ पे देखने को मिला। उसी तरीके से अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो 319 से लेकर 800 करोड़, 1000 करोड़ और 1200 करोड़, तो एक अलग लेवल का कंपनी का नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे ग्रोथ होता देखने को मिले। तो कंपनी के ऊपर यहाँ पे वीकनेस तो मुझे देखने को नहीं मिला है। हाँ, एक डेटा मैं जरूर कहूँगा कि कंपनी के ऊपर जिस तरीके से मतलब ग्रोथ मतलब होना चाहिए था ईयर ऑफ ईयर बेसिस में, वहाँ पे थोड़ा सा कमजोरी देखने को मिला। जैसे लास्ट ईयर्स में 35% का ग्रोथ हो रहा था सेल्स का एंड प्रॉफिट का ग्रोथ 77% हो रहा था, वो थोड़ा सा कम हो चुके हैं। मतलब लास्ट टिल टू मंथ में 21% और प्रॉफिट का ग्रोथ 29% के आसपास देखने को मिला। यहाँ पे थोड़ा सा मुझे प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले, जो प्रेशराइज कंपनी के ऊपर आगे बढ़ने में थोड़ा सा रुकावट बन सकते हैं और शायद इसीलिए मुझे लगता है कुछ दिनों से एक ही रेंज के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहा है। तो कंपनी के ऊपर बड़े जो दिग्गज इन्वेस्टर, उसका नाम आप देख सकते हैं, मोतीलाल ओसवाल, उन्होंने टारगेट रखा 1850 तक। तो 1850 तक मतलब उनका कहना है अपसाइड में 28% तक अपसाइड जाने का चांसेस है। अभी चलो देख लेते हैं 1850 कहाँ तक देखने को मिला है। देखिए 1850 का मतलब है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट कुछ इस तरीके से लेवल्स में, कुछ इस तरीके से लेवल्स में आपको देखने को मिलेगा। एक बार मैं मार्किंग कर लेता हूँ। तो 1850 इस लेवल तक है और मुझे लगता है कि मेरा जो टारगेट लेवल मैं लेकर चल रहा हूँ करीबन 2035 के आसपास इस लेवल तक जाने का चांसेस है। अभी देखिए किसका टारगेट अचीव होगा और कहाँ से गिरेगा किसी को पता नहीं होता। हमेशा प्रेडिक्शन अगर सही में अगर कंपनी का एनालिसिस आपने किया, कंपनी का फाइनेंशियल फंडामेंटल्स अगर ठीक ठाक है तो आज नहीं तो कल वो भागेगा। हाँ, सर्दी का मौसम होता तो मैं सोचता कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता, क्योंकि उस टाइम कंपनी के जो प्रोडक्ट है और कोल्ड ड्रिंक्स का प्रोडक्ट वो कम बेचा जाता है। तो अभी फेस्टिवल का माहौल आ रहा है, बहुत सारे आ, मतलब फेस्टिवल, इंडियन फेस्टिवल स्टार्ट होने जा रहा है, तो गणपति से स्टार्ट होंगे, उसके बाद दुर्गा पूजा है और भी बहुत सारे अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग फेस्टिवल है। तो उस टाइम सबसे ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स का प्रोडक्ट बेचा जाता है, तो इसके एक डिमांड तो बढ़ेगा और डिमांड के कारण शेयर प्राइस में एक तो जंप देखने को मिलेगा। तो ये सारे पॉइंट्स को ऑब्जर्व करके मैंने काम किया है। बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है RVNL. Finally RVL, RVNL के ऊपर जो डेटा अपडेट मुझे चाहिए था वो मुझे मिल चुके हैं, वो है रिजल्ट। और मैं आशा कर रहा था कि RVNL के इस बार रिजल्ट थोड़ा सा ख़राब आएगा, क्योंकि बड़े से बड़े दिग्गज एनालिसिस ने यही बता रहे थे कि इस कंपनी के रिजल्ट इस बार ख़राब आएगा। तो देखा जाए तो हर कोई रेलवे सेक्टर के ऊपर रिजल्ट ख़राब है, तो इसके ऊपर भी रिजल्ट ख़राब देखने को मिला। 5400 से लेकर 4064 करोड़ का टोटल सेल्स है, मतलब सेल्स का जो डेटा है वो बहुत कम हो चुके हैं। उसी हिसाब से कंपनी के एक्सपेंस मिटाने के बाद नेट प्रॉफिट 334 से लेकर 218 करोड़ तक देखने को मिला। मतलब नेट प्रॉफिट में भी चेंजेस देखने को मिले। अभी बहुत चेंजेस है, क्योंकि पिछले अगर क्वार्टर्स के बारे में बात करूँ तो ऑलमोस्ट 50% कंपनी का प्रॉफिट डाउन हो चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव इशू देखने को मिला है, क्योंकि इतने बड़े कंपनी का प्रॉफिट डाउन हुआ है, इसका झटका तो कंपनी को लगेगा ही। तो क्या सही में झटका लगा? चलो एक बार मैं आपको दिखाई देता हूँ। चार्ट में देखेंगे तो जिस तरीके से यहाँ पे करेक्शन हो रहा हो रहा था, एक लेवल में वो रुके हुए थे।
वो लेवल निकल के आ रहा था करीबन करीबन कुछ इस तरीके से 500 के समथिंग। चलो एक बार मैं लेवल आपको बता देता हूँ, 538। ये जो लेवल निकल के आ रहा था करीबन 538 के आसपास, इस लेवल से बिग क्रैश हुआ और उसके बाद नीचे जाने का चांसेस है और इस डाउन लेवल तक जाने का चांसेस देखने को मिल सकता है। तो मुझे लगता है जो सिचुएशन बना है उस सिचुएशन के बेसिस में कंपनी में इस लेवल तक रिटेस्ट करने के लिए आएंगे और यहाँ पे अगर रिटेस्ट करने के लिए आए तो मुझे एक ट्रेड मिल सकता है, क्योंकि एक रेंज ट्रेड लेने के लिए मैं तैयार हूँ, क्योंकि दो बाइंग कैंडल मुझे पहले से ही मिल चुके हैं, इसके लिए मैं इंतजार कर रहा हूँ। मेरे पास अभी फिलहाल के लिए कोई भी इस कंपनी के शेयर नहीं है, तो जब कोई रेंज बनेगा तो मैं जरूर इसके ऊपर कुछ ना कुछ डिसीजन जरूर लूँगा और आपके साथ भी शेयर करूँगा। और हाँ, मेरे वीडियो हमेशा सारी चीज़ आपको एज ए, एजुकेशन पर्पस में है, एज ए आपके साथ एक डिस्कशन है, तो इस डिस्कशन को आप बाइसेल के हिसाब से मत लीजिएगा। आपको रिकमेंड, रिकमेंडेशन के हिसाब से कोई भी मैं डेटा नहीं दे रहा हूँ। आपको अगर काम करना है तो चीज़ों को समझ कर काम करना होगा। एक जो कंपनी उसका नाम है Parag mill foods limited. Basically Parag mill foods limited एक 2200 करोड़ का कंपनी है और कंपनी में ज़बरदस्त एक जर्नी होने के बाद मैनेजमेंट ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया, वो है BONUS देने का। तो कंपनी वन इस टू वन का BONUS यहाँ पे इशू करने जा रहा है, उसके साथ साथ one is to two ratio का यहाँ पे SPLIT भी अनाउंसमेंट करने जा रहा है। तो SPLIT एंड BONUS एक साथ कंपनी लेके आने वाला है। तो जो लोग एक्स्ट्रा बेनिफिट पाना चाहते हैं तो डीपली इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करें, उसके बाद काम करें, क्योंकि मेरे तरफ से कोई भी किसी भी कंपनी के ऊपर रिकमेंडेशन नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।